Hello guys, welcome to my video. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Snapchat account को हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हो। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, Snapchat account को डिलीट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में Snapchat ऐप को ओपन कर लेना है। तो Snapchat ऐप को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में प्रोफाइल आइकन दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ पे प्रोफाइल आइकन पे क्लिक कर लेना है। तो प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपके नाम के नीचे यूजर नेम दिख जाएगा। तो आपको ये यूजर नेम याद करके रख लेना है, नहीं तो कहीं पर लिख कर रख लेना है, क्योंकि डिलीट करने के लिए आपको लास्ट में ये यूजर नेम की ज़रूरत पड़ेगा और आपके Snapchat account का पासवर्ड भी। तो आपको यूजर नेम और पासवर्ड याद करके रख लेना है। तो अब आपको इस पेज पे क्या करना है, आपको सबसे ऊपर राइट साइड में सेटिंग का आइकन दिख रहा होगा, तो आपको सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक कर लेना है। तो सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने सेटिंग वाला पेज ओपन हो जाएगा। तो गाइस, अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की तरफ आ जाना है। तो गाइस, थोड़ा सा नीचे की तरफ ही आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा I need help. तो आपको I need help पे क्लिक कर लेना है। तो I need help पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा I can't access my account. तो आपको I can't access my account पे क्लिक कर लेना है। तो I can't access my account पे क्लिक करने के बाद एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे नीचे की तरफ एक पेज दिख जाएगा रिलेटेड आर्टिकल्स। तो आपको रिलेटेड आर्टिकल्स के जस्ट नीचे ही एक ऑप्शन दिख जाएगा how do I deactivate और delete my Snapchat account. तो आपको how do I deactivate और डिलीट my Snapchat account पे क्लिक कर लेना है। तो गाइस, जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। तो गाइस, आपको यहाँ पे ब्लू कलर में एक ऑप्शन दिख जाएगा Snapchat account पोर्टल। तो गाइस, ये ऑप्शन आपको यहाँ पे दो जगह पे दिखेगा, एक ऊपर और एक नीचे। तो गाइस, अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो आपको ऊपर वाले Snapchat account पोर्टल पे क्लिक कर लेना है, और अगर आपके पास आईफोन है तो आपको नीचे वाले Snapchat account पोर्टल पे क्लिक कर लेना है। तो Snapchat account पोर्टल पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा लॉगिन टू Snapchat. तो गाइस, आपको यहाँ पे Snapchat account का यूजर नेम डाल देना है, या कोई ईमेल आईडी आपके Snapchat account से लिंक है तो आप ईमेल आईडी भी डाल सकते हो। तो यूजर नेम या ईमेल आईडी डालने के बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा इंटर पासवर्ड। तो गाइस, आपको यहाँ पे अपने Snapchat account का पासवर्ड डाल देना है।
तो पासवर्ड डालने के बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज आ जाएगा। तो गाइज आपको यहाँ पे सबसे नीचे एक ऑप्शन दिख जाएगा डिलीट माय अकाउंट। तो आपको डिलीट माय अकाउंट पे क्लिक कर लेना है। तो डिलीट माय अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा डिलीट अकाउंट। तो गाइज आपको यहाँ पे नीचे की तरफ यहाँ पे अपने Snapchat अकाउंट का यूजर नेम और पासवर्ड डाल देना है। तो यूजर नेम और पासवर्ड डालने के बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो आपका जो Snapchat अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा। तो गाइज अगर आप Snapchat अकाउंट को डिलीट करने के बाद फिर से ओपन करना चाहते हो तो आप 30 दिनों के अंदर लॉगिन करके ओपन कर सकते हो, नहीं तो 30 दिनों के बाद आपका जो Snapchat अकाउंट है वो पूरी तरह से डिलीट हो जाएगा, फिर आप उसे ओपन नहीं कर पाओगे। तो गाइस यही था Snapchat अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट करने का सिंपल सा प्रोसेस। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।